Hello and what's up friends, I am Shan, you are watching ms shan11। और कैसे हैं आप सब। काफ़ी सारे लोग को एक प्रॉब्लम आती है iphone 6, iphone 6s के इतने नीचे के फ़ोन होते हैं, उन सारे फ़ोनों में प्रॉब्लम आती है home button not working की प्रॉब्लम। काफ़ी यार ये सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होती है, काफ़ी यार हार्डवेयर प्रॉब्लम भी होती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप क्या करते हो, या फिर आप इसे सॉफ्टवेयर अपडेट करना पड़ता है, या आपको फ़ोन का डेटा इरेज करना पड़ता है, या फ़ोन को ऑफ़ करके ऑन करना पड़ता है। किस कंडीशन में आपका फ़ोन ओपन हो जाता है, home button वर्क करने लगता है, और अगर आपका डेटा इरेज हो चुका है और आपका home button फिर भी वर्क नहीं कर रहा तो और आपकी हार्डवेयर प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर आपको एक और नई इश्यू या नई प्रॉब्लम शो, शो कर सकती है कि आपका home button यहाँ वर्क नहीं कर रहा है एंड यहाँ पर आपका हेलो स्क्रीन आ चुका है। हेलो स्क्रीन पर आप जब तक home button प्रेस नहीं करोगे जब तक ये स्क्रीन आपकी आगे पास आउट नहीं होती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए वीडियो को देखिएगा एंड तक। तो प्रॉब्लम कर लेते हैं सॉल्व। सिंपल से आपको iphone 6 के इतने नीचे के फ़ोन है उसमें आपको ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो आपको क्या करना है, फ़ोन को कर लेना है ऑफ। ऑफ करने के बाद आपको 10 टाइम home button को करना है प्रेस। home button जब आप प्रेस करते हो तो उसमें से होता है करंट पास आउट, यानी कि आपका home button वर्क नहीं कर रहा लेकिन फिर भी इसका करंट पास आउट होगा अगर आप इसे ऑफ करोगे। एंड इसे ऑफ करने के बाद हमें इसे करना है दोबारा से ऑन। ऑन होने में थोड़ा टाइम लेगा ये, क्योंकि अभी ये हेलो स्क्रीन पर है। हेलो स्क्रीन का मतलब ये होता है कि आप उससे home button प्रेस करो तभी वो आगे पास आउट होगा। अभी आपका नेक्स्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली हेलो स्क्रीन पे। आपने इसे home button प्रेस कर दिया है। तो मैं आपको वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ विदाउट home button के साथ आप पूरा फ़ोन कैसे यूज़ कर सकते हो। तो वीडियो को देखिएगा एंड तक। एंड ये हमारा ऑटोमेटिकली नेक्स्ट स्क्रीन पर पहुंच चुका है। अगर आप किसी और के पास जाते तो आपका ये home button पहले चेंज करता मार्केट में, फिर उसके बाद ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व होती है एंड उस कंडीशन में काफ़ी सारा टाइम लग सकता था। तो इस प्रॉब्लम को सिंपल से हमने सॉल्व कर लिया है। अब आप पूरा फ़ोन यूज़ कर सकते हो विदाउट home button के। वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। पहले फ़ोन को कर लेते हैं पूरा सेटअप। न्यू फ़ोन की तरह हमारा पूरा फ़ोन होगा सेटअप। अगर आपकी ये हार्डवेयर प्रॉब्लम है तो इस तरीके से सॉल्व नहीं होगी, ये आपको home button चेंज होने के बाद ही सॉल्व होगी। home button तभी आपका वर्क करेगा। आपकी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम होती तो ये सॉफ्टवेयर के साथ या आपका इरेज करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट कर लीजिए, वाईफाई ले लीजिए। वाईफाई नेटवर्क आप अच्छा वाईफाई नेटवर्क पर पकड़िएगा ताकि आपको कभी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि इसमें एक एरर भी शो कर जाता है अगर आपका मोबाइल डेटा के थ्रू आप करते हो। तो यहाँ पर ये वाईफाई अच्छा नेटवर्क लीजिएगा। एंड ये हमारा वाईफाई लेने के बाद ऑटोमेटिकली नेक्स्ट हो जाता है।
नेक्स्ट होने के बाद यहाँ पर आपको दिख जाएगा नेक्स्ट जो ऑप्शन आ जाएगा हमारा डेटा एंड प्राइवेसी का। डेटा एंड प्राइवेसी का ऑप्शन आ चुका है। अब इसे हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। पूरे फ़ोन को न्यू की तरह सेटअप करना है क्योंकि हमने इसका डेटा इरेज कर दिया था। अब यहाँ पर फिंगरप्रिंट भी हमारा फेल दिखा रहा है एंड होम बटन भी, तो इसे पासवर्ड से सेट कर लेते हैं। अब आप ये भी पूछोगे पासवर्ड सेट कर लिया, होम बटन प्रेस नहीं होगा तो ये पासवर्ड कैसे ओपन होगा। वो सारी चीज़ें मैं आपको वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि पूरा होम बटन को आप यूज़ कर सकते हो विदाउट होम बटन के ही, ओनली स्क्रीन से। तो आपको पूरा फ़ोन पहले सेटअप कर लेता हूँ। इस सेटअप हो जाएगा पूरा फ़ोन। हमने डेटा इसका हटा दिया था पूरे फ़ोन का एंड इसकी apple आईडी पहले हटा दी थी, तो इसका हमें सेटअप कर लेना है सेटअप लेटर पे apple आईडी को। iphone 7 के बाद के जितने फ़ोन हैं उन सारे फ़ोनों में ये प्रॉब्लम नहीं आती है। iphone 6s के इतने पहले के फ़ोन हैं उन सारे फ़ोनों में ये प्रॉब्लम आती है क्योंकि ये सारे होम बटन वाले फ़ोन होते हैं और iphone 7 के बाद के इतने फ़ोन होते हैं वो सारे टच सेंसिटिव होते हैं, वो सारे आपके टच सेंसिटिव बटन होते हैं, उसमें ये प्रॉब्लम नहीं आती है। तो ये आपको थोड़ा टाइम लेगा यहाँ पर, अच्छा वाईफाई यूज़ करिएगा। हमारा ये एग्री है टर्म एंड कंडीशन आ चुका है, इसे कंटिन्यू करना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते ही जाना है। यहाँ पर लास्ट ऑप्शन आ जाएगा कंटिन्यू एंड शेयर एंड ये गेट स्टार्ट। हमारा पूरा फ़ोन हो चुका है एक्टिवेट, लेकिन हमारा होम बटन अभी भी वर्क नहीं कर रहा है। तो उसको वर्क करने के लिए हमें क्या करना है, हमें जाना है जनरल में। जनरल में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्सेसिबिलिटीज़। एक्सेसिबिलिटीज़ में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको असिस्टिव टच दिखेगा, इससे आपको इनेबल कर लेना है इस पर क्लिक करके और इसे कस्टमाइज़ कर लेना है। तो यहाँ पर कस्टमाइज़ के बाद यहाँ पर होम बटन ऑटोमेटिकली आपका शो कर रहा होगा। अब यहाँ पर दो तीन चीज़ें और ऐड कर लेनी है जिससे हम पूरे होम बटन को इसे इसी एक असिस्टिव टच से ही एक्टिव कर सकें पूरे होम बटन को ही। तो यहाँ पर मैं म्यूट बटन ले लेता हूँ एंड स्क्रीनशॉट कुछ ले लेता हूँ। यहाँ पर मैंने म्यूट बटन ले लिया है एंड यहाँ पर मुझे स्क्रीनशॉट रखना है, जो आपको जैसा बेटर लगे वो आप रख लीजिएगा। एंड होम बटन के साथ एक और आती है कि आप जब होम बटन डुअल प्रेस करते हो तो वहाँ पर आपको एक्टिवेट जो आपके फंक्शन होते हैं जिसे मल्टीटास्किंग कहते हैं वो आपके सारे शो कर जाते हैं। तो उससे भी हमें यहाँ सेट करना है। तो यहाँ पर हमने स्क्रीन पर यहाँ पर असिस्टिव टच पर यहाँ पर हमने शो कर दिया म्यूट का एंड स्क्रीनशॉट का। अब यहाँ पर हमें सेट करना है लॉक स्क्रीन भी सेट कर लेता हूँ। यहाँ पर लॉक स्क्रीन हमारी सेट हो चुकी है। अब यहाँ पर जो हमारा थर्ड वाला ऑप्शन बचता है, यहाँ पर हमें वो ऑप्शन सेलेक्ट करना है जिसे हम डुअल प्रेस करके होम बटन का अपने एक्टिवेट फंक्शन चेक करते हैं। तो यहाँ पर वो टच भी हम सेलेक्ट कर लेते हैं एंड हमारा हो चुका है और हमारा होम बटन का पूरा सेटअप हमारा इससे हो चुका है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल कर लिए सब्सक्राइब और iphone से रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम तो आपसे कमेंट कर सकते हो, हम पूरी कोशिश करते हैं उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की।